हेलो फ्रेंड्स, वेलकम तो लासर विस्ट, दिस राम सोनी, आज हम डिस्कस कर रहे हैं मद्धपरदीश सग्रिकल्चर के बारे में, और ये डिस्कसन, आज अंतिम डिस्कसन होगा, इसके साथ में फाइनली आपका मद्धदेश एकोनामी का पोशिन कम्प्रीट हो जाएगा, बल दिखें, यहाँ पेर हम बात करें प्रापर दरिके से खरीफ और रवी फसलों के बारे में, तो इनके बारे में पहरे डिस्कस कर चुके हैं कि जो चावल होता है, चावल, ये कैसी फसल है, ये एक खरीफ फसल है, यहाँ प्याद रखेंगा, चावल में तीन लिटर खरीफ और रवी के बारे में इसरे से कुशन पूछा आता है, तो आपको हलका से पता हो जाता है, तो फिर आपको लबग लबग याईडिया हो जाती है, कौन सी फसल का बुई जाती है, चुकि रवी फसल मुस्ली बेसिकली ठंडी की फसल है, खरीफ फसल की बात करें, वो बीसिकली बारे से के मुस्ली फसल है, तो ये चीज़े आप लोग अर्ले जानते हैं, नौ इसमें यदि हम बात करें, बाकिच जो के बारे में, जैसे कि हमारे मदवधेस में कौन-कौन से छेतर ऐसे हैं, जहां पर उतपादन काफी जदा होता है, तो जैसे बालाग हाट में ऐस आप लोग चावल की सबसा खेती होती है, बारे समें लोग तीन परसंट जो अगरी चावल की खेती होती है, चावल का उतपादन होता है, वह के लिए बालाग हाट से होता है, कटनी है, सिवनी है, जिले हैं, इसके लावा यदि हम बात करें, प्रोड़क्टिविडी की बात करें, प्रोड़क्टिविडी मतलब होता है, एक हेक्टियर में कितना उतपादन आप कर रहे हैं, तो वहाँ पर देखें, तो असोख नगर यहां पे टॉप में हैं, उसके वास्योपूर और गॉलर जिसे जिले हैं, तो यह रहा हमारी में जो फसले हैं, चावल और गे खेती की जाती है, रभी में जो फसलें की जाती हैं, खेती की जाती है, उसे रोबा बोलते हैं, और खरीब में जो खेती की जाती है, चावल की उसे बरारी बोलते हैं, यह थोड़ा सा बेसिक चीज़ है, इसके बारे में आप लोग यहाँ पर याद रखेंगे, that's also quite important for you. Now, मदवदेश में जोर और बाजरे के उत्पादन के दिए हम बात करें, जोर बाजरा का जो उत्पादन होता है, mostly जो चंबल का रिजन है, यहाँ पे जोर बाजरे का उत्पादन जदा होता है, और जोर की बात करें, हलाकि जोर में एक इस पेसलिटी है कि कई जगई रभी और खरीब दोनों ही फसलो की रूप में इसको जाना आता है, मदवदेश में रफली राउंड चाल लग हेक्टर की रिजन में इसका उत्पादन कियाता है, लेकिन यहाँ पे जिसमझने वाली बात यह है, कि मदवदेश में जोर रिसल सेंटर है, मदवदेश में जोर अनु सेंटर है, और यह रिसल सेंटर है, खरगोन में, तो ऐस सच यह कोईशन आप से पूछा सकता है, कि मदवदेश में जोर अनुसंदान के अंदर कहां पे है, तो आप बताएंगे, यह मदवदेश की खरगोन जिले में, खरगोन मतला हम बात कर रहे हैं, वेस्ट निमार, आप इसको यहां पे जानेंगे, जोर के बात करें, बाजरे की, इफिट अगर बाजरा, बाजरा की बात करें, बाजरा मोसली हलाकी खरीफ वसल की रूप में जानी जाती है, बाजरा एक खरीफ वसल की रूप में है, लेकिन बात करें, इसमें उतनी ज़्यदा बारिस की चंबल का बेल्ट है यहां पर बाजरे का उत्पादन की आता है इसके लावा मददेश के कई सारे जगों में जो का उत्पादन भी होता है जो मतलब हम बात कर रहे हैं बरली की देखे जो में आपको याद रिट नहीं है दिस इस क्वाइट रिलिवन फो यू कि जो बरली है इसका उत्पादन मददेश के हाला कि बहुत सरी जगों में होता है लेकिन सबसे जदा मैक्सिमम प्रोडक्शन के दिए हम बात करें इसका ड इसके लाव बहुत सरी चीजे और भी हैं मेज मक्के की बात करें मक्के का उत्पादन भी मददेश में होता है इस अपनो और मक्का वैसे बीस समय देखें तो कौर्ण जो है पॉपकौर्न आप खाते हैं जब भी थीटर मूबी देखने जाते हैं that's a very expensive thing anyway मेज की बात करें म इसको कई वार queen of grains ही बुलाता है that's what called as a queen of grains मद्वदेश की बात करें मद्वदेश में पूरे देश का मक्य का जो पादन का जो रेस्यू है 12.3% 12.3% लेकिन यह हम पॉइंट में देखें तो 12.3% आफ इंडियन प्रोडक्शन यह प्रोडक्शन हमारे मद्वदेश में होता है तो मद्वदेश की जो रैंक है यह कौन से रैंक है अलोवर इंडिया में मद्वदेश की रैंक है थर्ड रैंक तो हमारी जो rank है, third rank in अंडिया है, ये थोड़ा सा आप रोग याद रिखें, this is quite relevant for you, पूरे अलोबर इंडिया मुद्धिस के rank इतनी है, third rank है, इसके लावा यहाँ पे एक चीज़ और याद रिखना है, कि यहाँ पे इसके लिए बहुत बारिस के आवश्यक्ता नहीं होती ह रफ्ले राओं 52-70 cm की बारिस होती है, इतना question आप से पूछा नहीं जाता है, लेकिन ये मद्धवदेश में इसका उत्पादन सरवादी कहां होता है, ये question आप से जरूर पूछा सकता है, तो मक्के के बारे में यह आप याद रिखेंगे, कि maximum production के दिए हम बात करें, यह य बार में आपनो सबसे दिए कुछ पादन मध्वदेश में मक्के का होता है, रफ्ली एराउं 15.8% पर्ड़क्शन पूरे मध्वदेश का के लिए धार से होता है, इसके बाकी जिले भी है, जिसे चिंदरवाड़ा है, चिंदरवाड़ा की बात करें, चिंदरवाड़ा में कि यहाँ पे मक्के का प्रड़क्टिविटी सबसे दिए कहाँ पे है, तो यह आपको जुरू पता हो अच्छी है, अलागि इतना डेटेल कोशन नहीं पूछा आता, आपसे रैंक पूछा जाएगा 10 पॉस्बिल्टी मैक्सिमम में, लेकिन प्रड़क्टिविटी बात करें बुरहानपुर की प्रड़क्टिविटी काफी अच्छी है, बुरहानपुर में अधि हम देखें, यह प्रड़क्टिविटी हम केजी पर हेक्टेर के सब दिखा रहे हैं, कि एक हेक्टेर जो लेंड है, उसमें कितने केजी उत्पादन किया आता है, तो बुरहानपुर में तो धार में उत्पादन भी जदा है, यह लिए प्रोड़ा उत्पादन भी काफी जदा है, रफली राउंड तीन हजार चारसो चोहतर किलोग्राम पर हेक्टेर में उत्पादन किया आता है, तो यह एक बड़ा नंबर है, ठीक है? मददेश की बात करें, तो मददेश में एक बड़ा उत्पादन भी है, और मददेश में रफ़ली puppy राउंड 13 लाक हक्टेर के आछ पास एरिया में, हम लोग मक्य का उत्पादन करते हिं, तो यह भी थोड़ा सा आप लोग ज़या दaton सकते हैं, रफ़ली राण 13 लाक हक्टे कितना होता है एक तिर होता है आपका 10,000 मिटर स्कॉर्मेंस तरी इस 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 बहुत बहुत ही बढ़ी परफॉर्मेंस है और वैसे भी नाइट्रोजन फिक्सन की पॉपरटी होती है दलहन में इसलिए कहते हैं जो क्रॉप रोटेशन कियाता है वहां पर दलहन का उत्पदन किय काप लगाते हैं दो उससे आप के जो खेट की जो ऊरुव बाखते है वह काफी अच्छी है इसमें राइजसोबिया में एक बड़ी important property होती है इसमें nitrogen fixation की property होती है हलाकि मुझे बताने की जुरूत नहीं आला few know about that thing बट फिर भी इसमें nitrogen fixation की करने की property होती है जो काफी important property होती है इसके चलते आपका जो वहां की basically जमीन होती है उसकी रूराचमता काफी ज़्याच्व आच्व आती है नाव nitrogen स्थरी गरणवे से बोलते हैं नाव इदि हम बात करें मद्वदेश में as of now दलहन के उत्पदन में किलब कितनी एरिया में उत्पदन हम करते हैं इदि हम इसकी बात करें देखें जो थोड़ा सा यह एक अप्रॉक्समेट डिटा देते हैं आपको बहुत सूचनी क्या होई शेकता नहीं कितना पुराना क्यों है अप्रॉक्समेट डिटा है roughly 7,470 इतने थाउजन हेक्टियर इतने थाउजन हेक्टियर इतने हाजार हेक्टियर एरिया में हम लोग दलहन को उत्पदन करते हैं जोकि आपके अपकी सर्वे में thousand हेक्टियर के फॉर्म में दियाता है वैसे इसको आप 74,00,00 लाक हेक्टियर बोल सकते हैं तो 64,00,00 हेक्टियर रीजन में आप यहां पर दलहन के उत्पादन करते हैं दलहन के उत्पादन की बात करें दुहट सत्रा ठारा में कितना production हुआ है इसकी बात करें तो roughly 9,460 इतने thousand इतने thousand metric ton इतने thousand metric ton आपका यहां पर production हुआ है तो यह एक बड़ी बात है लबक 14,000,000 मेटिक टन का उत्पादन हमारे मद्वपरदेश में दलहन का हुआ है पलसे का हुआ है and that's one of the very important one इसे मद्वपरदेश के रैंकिंग आज़ाफनों पुरे देश में सबसे टॉप रैंक पे है now if you look over some other things like दलहन के उत्पादन है मद्वपरदेश का तो रैंक टॉप में है लेकिन बाकी जो राज्य है उनकी रैंक क्या है तो रैंक में फर्स्ट पे मद्वपरदेश है मद्वपरदेश का प्रोड़क्शन है roughly 27.23% तो पूरे देश का एक चोथाईस जदार प्रोड़क्शन अके लिए हम करते है सिकेंड नंबर पे आता है महारास्टर महारास्टर में भी दलहन का उत्पादन काफी अच्छा है महारास्टर की बात करें एरिया वाईस महारास्टर मद्वपरदेश के बाद जो है तीसरा बड़ा इस्टेट है रायस्थान टॉप में उसके उत्मद्दे से तो यहाँ पे रफली 16.58% प्रोडक्शन होता है दलहन का तो इसलिए महाराश्टा में काफ़े ज़दा होता है और तीसरे नमबर पे आता है यहाँ पे राजस्थान रायस्थान देखा है तो रायस्थान में भी दलहन का उत्पदन काफ़े ज़दा होता है तो रफली राउंड थर्टीन पॉइंट त्री परसेंट यह जाफनो मद्देश के टॉप इंडिया के टॉप स्टेट्स हैं जहाँ पर इसका उत्पदन होता है इसके लावा दलहन फसेंट के लिए हमने जगे जगे कई सार रिसर सेंटर की स्थापना की गई है इसे मद्देश के टॉप सारी पल्सस को यहाँ पर काउंट कर लेते हैं इसमें चना है, मूग है, मसूर है, उड़ा धै इसमें चना कर लेते हैं, तो मद्देश के लिए हम बात करें तो मद्देश में एक ऐसा जिला है, जो की है सिहोर मद्देश में सिहोर एक ऐसा जिला है, यहाँ पर पल्सस के लिए प्रापर तरीके से रिसर सेंटर बनाया गया है तो Pulse Research Center यहाँ पर बनाया गया है तो यह भी आप लोग याद रखेंगे This is also quite important for you Pulse Research Center बनाया गया है कहाँ पर? यह बनाया गया है आपका शीहोर में तो यह थोड़ा सा आप लोग को location याद रखने है कि मदबरेस के सीहोर जिले में हम लोगों ने दलहन फसल्स वो देन तकनी के पशार केंदी के स्थाफना की है जिसमें यह सारी सीज़ें यहाँ पर study किया आती है किस तरह से रिस्टूखे की समस्या है या कभी ऐसी समस्या आ गई इरिगेशन प्रोपर द्रीगे से नहीं एवल करा पाएगा पगरापयत उस condition में हम कैसे उसे इसको handle करें फसल्स में कई सरी फसले हैं जिसे gram है gram मतला हम बात कर रहे है चने की तो मदवदेश में चने का जो उत्पादन होता है यह दि हम उसकी बात करें कि देश के कुल उत्पादन का देश की कुल उत्पादन का कितना परसेंट होता है तो पतोना ची मदवदेश is having the first rank मदवदेश की रैंक क्या है मदवदेश की रैंक है first rank और इसके लावा एक चीज़ पतोना चीज़ आप लोग को कि roughly 38% of India's production 38% of India's production अकेले मदवदेश में होता है मतलब एक बहुत बड़ी मातरा में production मदवदेश चैने का करता है महराइस्ट और रायस्थान जैसे राज जिसके बाद में आते हैं इसके लावा मदवदेश की कौन से जिलो में चैने का प्रमुक उत्पादन की बात करें तो जिलो में चैने की बात करें बात करते हैं तो production में हमारी जो rank है तो first rank पे कौन है first rank पे है चिंदवडा चिंदवडा में पूरे मदवदेश का roughly round 5.5% production हमारे मदवदेश में किया जाता है as of no second number पे है राजगड राजगड वही जिला है जो topic of cancer को touch करता है और राजगड की बात करें roughly 5.1% production यहाँ पे होता है तो यह मदवदेश के टॉप जिले हैं थर्ड नमर पे आता है उस जैन टॉप थ्री का ही डिस्कुस करते हैं बाकि उसके बात कर डिस्कुस करने के आवश्यक्ता नहीं है roughly 4.9% यहाँ पर्षेंटेश आपको नहीं याद रिखना है यहाँ पे आपको छिनवडा का नाम जरूब याद रिखना है आपसे पूछा सकता है कि चैने के उत्पादन में मदवरेश का कौन्स दिला है जहाँ पे सबस्लिक प्रोडक्शन होता है तो आपको याद रिखें यह है चैनवडा Now if we talk about the productivity productivity का मतलब यह है कि कितने किलोग्राम प्रोडक्शन कितने किलोग्राम प्रोडक्शन आप एक हेक्टेर एरिया में करते हैं यह कहलाता है productivity तो productivity में देखें तो मदवरेश का जो टॉप डिस्टिक है वहाँ पर भी चिनवडा का नाम आता है चिनवडा में productivity काफी अच्छी है और यहाँ productivity है 2589 किलोग्राम पर हेक्टेर सेकेंड नबर पर यहाँ पर आता है भिंड जिसे जिले जो है यहाँ पर पर यहाँ है 1372 यहाँ पर भी आपको बहुत जार नहीं याद रखने की जुरुत है productivity में सिर्फ आपको rank की आदर रखने है और पहली rank की आम तोर पुछा आता है बाकियों के बारे में पुछा भी नहीं आता है आपको तूर इसका कोई इंगलिस नाम नहीं है इसको पीजन पी आप बोलते हैं है न आप तरीवे एनिवे आरहर तूर दोनों वर्ड इस्तेमाल करते हैं वैसे हम लोग लोग तो यहाँ पर मद्देश की ranking जो है वो थर्ड रैंक पर है थर्ड रैंक यहां पर यादर सकते हैं इसके लावा यहां पर मद्देश में इसके लिए अनुसंधान केंद्री बनाए गया है तो मैं इसको तूर रिसर सेंटर बोलता हूं तूर रिसर सेंटर अरहर रिसेंदान केंदर अरहर रिसेंटर एनिवे तो इसमें तुवर रिसेंटर कहां पे है यह है आपके सेरपुर में कहां पे है सेरपुर में सेरपुर कहां पे है सेरपुर है आपके सिहोर जिले में कहां है सिहोर जिले में सिहोर में है तोर रेसर सेंटर इतना पसक्राइब आप याद रिखिए विकास पॉस्बिल्टी है कि कभी-कभी यहां पे इस तरह से छोटे-छोटे कोशन पूछ लिया आते हैं मद्रदेश में एहां पे हम बात करें, पॉड्रक्षण कहां पे जब्धा होता है, तो sleeping production की की बात करें, इस का percentage देख लीजै, 13% अवाशक्षास यहाम पे होता है बस इतना यदि रखे, बहुत जर्टेल में याद रखने के आवशक्ता, नहीं है मद्देश में दाल में एक और दाल है उड़द आपने उड़द का नाम सुना होगा उड़द हलाक इतना डिटेल यादक नहीं जुरूत नहीं है इसको हम ब्लैक लेंटिल बोलते हैं तो इसके दिया हम बात करें तो यहां पर मद्देवर्देश के बहुत जिले हैं जहां पूछानी जाएगा इतना ही पूछ लिया जाए तो बड़ी बात है अरहर स्वरी दलहन के बारे में डिसकुस करने के बाद हम लोग डिसकुस करते हैं और सीट के बारे में और सीट मतलब हम बात कर रहे हैं तिलहन के बारे में तिलहन का मतलब है जिसे हम ओयल लिकालते हैं तो मदध्रिश में तिलहन बहुत सरी चीज़ों है मुखफली है सब्टेल है सुरज मुख्य है यह सरी चुको आप करते हैं मदध्रदिश तिलहन के उत्पादन में तो कि वस्ट रैंग थे लिए तिलहन के लिए यहाँ करें तो मदभदीश यहां पर मदभदीश की रैंकिंग क्या है मदभदीश फॉस्ट रैंक पर है यह थोड़ा सा आप यहां पर यहां पर रखेंगे दिखेंगे इंपोरेंट फॉस्ट रैंक के दिए हम बात करें तो फॉस्ट रैंक में कौन सा है फॉस्ट रैंक में है अपन तो यह आपका राजस्थान में राजस्थान में रफली राउंड 20% के आसपास है तो रफली 19.7% प्रोडक्शन राजस्थान करता है और तीसे नमबर पे हैं महाराश्ट्रा थर्ड राइंग पे हैं महाराश्ट्रा वैसे भी आपको पता होना चीब प्रोड़ी 6.4% प्रोडॉक्शन प्रोडाश्चन के बारे में यसके बारे में आपको जन्करी होनी चाहिए हम कंप्लीटली आलरकी सिलफ डिपेंडेनि em apart इसमें आपकी कंबोडिया है लाओस है या वियतनाम ऐसे कंट्री से में आयल इंपोर्ट करना पड़ता है जो खाने वाला तील होता है तो थोड़ा साथ में याद रखना है आई आफ़नों देखें तो हमारे ऑयल सीड्ड में कौन कौन सी चीज़ें आती है जिसमें राई है सरशोँ है जिसके इक पर डिसको कर लेते Grow साथ का एक पर इसके लिए को पर बात कर लेता है तो यहाले की इसको एक हर बोलाय आता है अब इसमें दिखाजा है तो मदियवप्रदेश का जो पठारी एरिया है इसको सर्शो उत्पादन की हंड भी खाता है तो यह भी काफ़ींट्र समय है और मुरेड़ना में कई सारे सर्शो उत्पादन के कई सरे यहीं पर सबसे लिक उत्पादन होता है क्या आप देखेंगे यहां पर राई को पदन का फिर जदा होता है इतना ही आपको यादर ने जुरूत रहे हाँ मुरेडा में जरूर सर्स्रोक के उतपादन के सरे कार्खाने यह से थे थैंतों आप याद रसते हैं बहुत जार रियर द्रेल मेरे क्या रखने की आवशकता है नहीं मद्देश प्रदेश में सोयवीन के बारे में जरूर थोड़ा सा आपको याद रखना पड़ेगा सोयवीन मद्देश को सोयव राजी बुला आता है इसलिए सोयवीन के बारे में थोड़ा सा डिसकुसन हम जरूर करेंगे तो सोयबीन की बात करें तो यहाँ पर इसमें एक बड़े इंपॉर्ण है इसे दलहन भी बोलते हैं दलहन की बोलते हैं बिकॉज इसमें जो इसमें भी नाइप्रोजन फिक्षन की प्रॉपरिटी होती है सोयबीन की फशल में सोयबीन की जो जड़ें होती है इसलिए soybean जो है इसलिए इसको दलहन की रूप में भी बूरते हैं और तिलहन तो है यह वड़ा बिया से बाते हैं आल सेट की रूप में इस्तिमाल करते हैं तो यह बेसिकरी दलहन और तिलहन दोनों में काउंट कियाता है इवनली एक्जाम में पूछा भी गया कई बार कि सोयवी दलहन है या तिलहन है या दोनों है तो आप बताएंगे दलहन भी है और ये तिलहन भी है तिलहन का मतलब इससे आप तेल भी निकालते हैं मतलब दास पर्लस ऐस बल दास ओयल सीड तो यह दोनों को आपको यहाँ पर याद रखना है मध्यव देश को इसके उत्पधन के लिए सोया स्टेडी बोलते हैं और यह दर्जा मतलब देश को इसले मिला है कि मध्यव देश में सोयवीन का एक बड़ा उतपधन किया आता है सोयवीन एक प्रकास से कैस क्रॉप भी बन जाती है इधास कॉल्ड कॉमर्स सिल क्रॉप थी भी थोड़ा से यहां पर आपके लिए इंपॉरेंट है ना स्वेविन क्या अग्रिकल्चर के दिए हम बात करें तो मद्देश में अब्यासी बात है मालवा रीजन में बड़ी मातरा में स्वेविन का उत्पदन किया आता है और स्वेविन का उत्पदन पहली 1962 जो किताबों में डेटा मिलता है उसके इसाब से 1962 में आपे स्वेविन को उत्पदन शुरू है और ऐस आपनों स्वेविन ने एक बड़ा कंट्रिबुशन किया है स्वेविन एक खरीफ फसल की रूप में उगई जाती है यह आप प्याद रखेंगे यह खरीफ क्रॉप फ का मतलब यह कि जून में इसको आप भुवाई करेंगे अक्टूबर में से कटाई करेंगे सिंपल सी बात है यह प्रकास आप कह सकते हैं कि खरीफ फसलें जो है प्रकास से रिनी सीजन बिसिकली होता है नो यहां पर एक चीज़ा रखना है कि मधवरेस के बारे में मधवरेस जो है कितना उत्पदन करता है तो मधवरेस का रैंक तो आपको पता होना चाहिए पर्सेंटेज भी थोड़ी पता होना चाहिए चुकि यह कोशन एक्जाम में पूछा जा सकता है तो मधवरेस इदि रैंक में देखें तो रैंक में कौन से राज्य फस्ट रैंक पे है तो पूरे देश का 50% से दीक उत्पादन अक्यलिए महारास्ट्रा महारास्ट्रा भी बहुत ही बड़ी मात्रा मुत्पादन करता है और इसके बाद फिर बाकी बहुत सबसे बड़ी मात्रा मुत्पादन सोयबीन का किया जाता है सोयबीन की बारे में थोड़ासा आप और जान लीजे सोयबीन में कितनी एरिया में एज़ाफनों प्रोडक्शन किया आता है तो 2017-18 के हिसाब से इदि आप इस डिटा को आप चेक करेंगे तो यहां पाएंगे रफ रफ ली 50 हलाइकि डिटा किताब में आपको हजार में मिलता है अब भी हजार लिख लो नहीं को सकता आप से हजार में पूछ आ जाए तो पांस हजार 10,000 इतने हेक्टेर रीजर में आपको इसको पदन मिलता है यह आप लाख में देखें तो डिरवाइज़ पचास लाख हे किस इतने हजार थाउजंड इतने थाउजंड मिट्रि टन एज आपनों हो गया है तो देखा जाया तो इसमें भी हलाकी फॉल देखने के लिए मिला है इस साल थोड़ा फॉल बिला था बाकी राज़ों में बाकी जो टाइम थे उसमें आमतों पर जदा प्रोड़क्शन होता मठ फिर भी यह रफ्लिेख ड़्ट आपको पास 5-6000 हेक्ट से 5-6000 हेक्टियर में 50gent से साथ लाक वेक्टियर में रिजन में उत्पादन करते हैं उसमें करते हैंबवा शक्षन गारे सोयाधियं के बारे में एक बहुत महतमूर फैक्ट है जु अखसर एक्जाम में पुछा जो है यह कहां पर है सोयबीन रिसर्ट सेंटर की बात करें तो सोयबीन रिसर्ट सेंटर है आपका इन दौर में यह बहुत इंपॉर्ण है और यह सोयबीन रिसर्ट सेंटर नेशनल लेवल का सोयबीन रिसर्ट सेंटर है यह कुश्चन एक्जाम में कई बार पूछा गया है इ याद रिखेंगे इसके लखाव स्विवीन के बाद हमारा टेट स्विवीन जी सेंटर यह तो नैसनल है यह एक विद्धे मेर इस स्वावाव संटर भी है इसको भी आप फोड़ी सी याद रुखेंगे यहां पर कुछ छेत रहते हैं जहां पर विसेश मालवा का मालवा में कपास का उतपादन मालवा में आपका मालवा रिजन में ही आपका उतपादन का आता है मालवा रीजन में जो मिट्टी पाई जाती है वो काली मिट्टी पाई जाती है और पदो नाची इसी के चलते हैं मालवा के रीजन को आप जो काली मिट्टी है उसको कपासी मिट्टी भी बोलते हैं तो दोनों चीजें इस्तिमाल के आती हैं सच अलकि निमाड के रीजन में भ प्रवर्दे से कौन से हैं तो यह थोड़ा सा प्याद रखें देसं गूर्ड इंडिस्ट्रिक कौन कौन से चार जिले हैं निमाड रेजन की जिसमें बढ़वानी है बढ़वानी से लगा हुआ बुरहान पुर है लगा हुआ नहीं है तोड़ा दूर है और इसके चलती ने सुने जिले बुलायाता है तो थोड़ा सा आप गयाद रखेंगे बागी कपास को पदन बागी धारजा वो रिजन में भी होता है दिवास रिजन में होता है ना एस सच हम बात करें मददेश में इसके रिसर सेंटर जो है कहां कहां पर है यहां पर कोशिन पूछा सकता है तो हमारे मददेश में आपनों जो पहला और गिनिक सन 2018 में मददेश में एक डिलोपमेंट किया गया और यहां पर जो पहला और गिनिक कॉटन रिसर सेंटर के स्था Cotton Research Center Organic Cotton Resource Center बतब जैविक का पास अनुसंधान के अंदर जैविक का पास अनुसंधान के अंदर Organic Cotton Resource Center ये पहला Organic Cotton Resource Center तो हापे मैंने स्थापित किया इसके स्थापना की खंडवा गया और इसका नाम है याद रखना इसका नाम है भगवंत राव मंदलोई तहाँ पर इस थापना कीगी औरगेनिक कॉटनिसर सेंटर की इसके स्थापना कीगी भगवंत राव मंदलोई भगवंत राव मंदलोई एगरिकल्चर इन्वस्ट्री एजी इन्वस्ट्री खंडवा यह आप याद रिखेंगे भगवंत राव मंदलूई एजी इंवरस्टी खंडवा में आपने क्या सपित किया है यहाँ पर सपित किया है पहला औरगेनिक कॉटन रिसर सेंटर मदरेश का ठीक है तो यह थोड़ा सा आप यहाँ पर यहाँ रिखेंगे हलाकि एक औरगेनिक कॉटन में एक और चीज़ा इसका एडवांस बराइटे जो है बीटी कॉटन बनाया गया था आपको याद होगा बीटी कॉटन में यहाँ पर प्रोड़क्टमटी भी काफ़ जदा होती है और यह ली कॉटन में जो किड़े लगते हैं वो भी नहीं होते ह जलवाई उपर वरतन का बोज़ा असर होता नहीं है इसमें तो यह बीटी कॉटन याद रिखिया सन दो हजार दो तीन में सन दो हजार दो और तीन का टाइम था जिस समय गवर्मेंट आफ इंडिया ने इसको एक कॉमर्सियल क्रॉप के रूप में अलाव कर दिया था तो ग आकि जो फसले हैं उसमें कुछ फसले और भी हमारे मद्धिय से पढ़एंगे यह फसलें बहुत जदा बाकी फसलों के बायरे नहीं करेंगे जूट को पादन मद्धियिस में कुछ जगों किया था जैसे मंडला है दिन और वीजन है लेकिन मद्धियोबर्देश में जिस फ इस तरह पोशन पुछा गया इसको थोड़ा सा आप लोग याद रखेंगा इसमें फस्ट रेंग पर कौन सा है सेकेंड नमर पर कौन है इसकी प्रोडक्शन में भी थाक बूर प्रोडक्शन राइट नोवे होता है कर लोग आपके सिकेंड नमर पर आता है यह बन देर्दिश के जिले हैं जहां पर मेरवाना का प्रोडक्शन इसको प्यार रखेंगे कि पुरहांपूर डिस्टिक के दिरे हम बात करें यहां पर इसकी घूजर जामली यहाँ पे उरहानपूर में कहा है गुजर जामली और बड़ा गाउं यहाँ पे गाज़े पदन किया आता है तो ऐसा सीव गाज़ा का याद रखी का प्रडक्शन में कहां पे हैं कौन को जिले हैं खंडवा और वुरहानपूर यह आप याद रूखे डिस्ट्रिक याद रूखो दरस मोद अफ बाकि जाद बिखने यह वश्कता नहीं है एक और है अफीम इसको बोलते ओपियम अफीम बेसे रवी फेसर में आता है लेकिन यहा प्रडक्शन में आता है Mansoor फ़स्ट रैवंग पर है निमच यह दो जिले अफीम के उतपादन में टौप और रैंग पे है तो एक तो आफ के पापिस्टान अफगानिस्टान साइड का है और दूसरा आपके इधर में आरमा साइड का है ना तो उसको डिस्कूस करेंगे वह भी जदर लेवन आपके नहीं है बट मद देशी कॉंटेक्स में इसको पुछा सकता है एक और चीज़ा टोबे को तंबाकू तंबाकूत पादन में जो सब से आप रैंक पर रहे है वार्य ओट एवा però करें सिर रिव में आगे रहा जो है हमारा एक और discussion थोड़ी करना पड़ेगा because फोड़ा सा research center के बारे में discuss इस बार नहीं कर पाए है तो अगला discussion हमारे research center में discuss करेंगे research center के बाद हम लोग class को wind up करेंगे उसके बाद में ये position finally complete हो जाएगा उसके बाद में हमारे कुछ जो पॉलिसीज है उसके बारे में discuss करना है तो पॉलिसीज के बारे में discussion हम लोग फर्दर रख जो करेंट फिर मदेश की classes होंगी वहां पर हम दो सब्सक्राइब करेंगे ना तो चले discussion करते हैं मुलाकात करते हैं फिर तब तक लिए बाबाइब करेंगे रहे हैं वान फूटे हैट कीप फावर्वड एं टेक केर थैंक्स मुच